नमस्कार सातियों डॉक्टर उमंख खना हुविवपैथि क्लिनिक के इस प्रोग्राम में आपका फिर से स्वागत है सातियों आज हम बात करेंगे उस समस्या के विशय में जो हम सब को कभी न कभी होनी है हर मेल को होनी है, हर पुरुस को होनी है लग भग बात करेंगे प्रोस्टेट बढ़ने के विशय में, बिनाइन प्रोस्टेट, हाइपरड्रोफी के विशय में, प्रोस्टेट एनलाजमेंट के विशय में प्रोस्टेट का बढ़ना सातियों एक कॉमन कंडिशन है जो एक एज के बाद, एक एजिंग फैक्टर है जो एक उमर के बाद लगभग सब में होता है, किनी में थोड़ा जादा होता है, किनी में थोड़ा कम होता है हम आपको बताएंगे प्रोस्टेट को बढ़ने से रोकने की और बढ़े हुए प्रोस्टेट को ठीक करने की दसकारगर हुमियोपेथिक दवाएं सबसे पहले साथियों जान लेते हैं प्रोस्टेट होता क्या है या गदूद जिसे हिंदी में कहते हैं वो होते क्या है गदूर हमारे pair of glands होते हैं जो जब हमारे urinary bladder से pipe होता हुआ पेनिस तक से होता हुआ जाता है तो जो urethra उसका pipe का portion होता है उसके बीच में दो glands सबसे last में होते हैं उनका काम होता है semen को lubrication provide कराना कभी कभी होता यह है कि यह glands उमर के साथ age के साथ swell कर जाते हैं enlarge जो जो जाते हैं जब यह vida बड़ जाते है तो यह urethra को प्रेस करने लगते हैं और जब यह urethra को प्रेस करने लगते हैं वही condition में आपको तकलीफ महसूस होती है तो यहां हर उमर में हो सकती है लेकिन after 40-45 years यहां जाधा देखी जाती है यहां पर हम आपको बता दें कि prostate अगर आपको बढ़ा हुआ है तो आप PSA की जहां जरूर कराएं PSA is prostate specific antigen यहां एक prostate cancer के लिए जाच होती है क्योंकि मेल्स में prostate cancer सबसे common cancer है सबसे जाधा होने वाला cancer है तो prostate के cancer के लिए आप जाच अवश्नियमी तूप से कराते रहें अगर आपका prostate बढ़ा है आपकी जानकारी में है तो और नहीं है तो भी आप ultrasound कराते रहें prostate enlargement आपके ultrasound में आ जाएगा 24cc जो normal volume होती है आपको उससे जादा उसकी volume मिलेगी और यहाँ आपका indication होगा दवा करने का साथियों जान लेते हैं prostate बढ़ने के causes prostate एक aging process होता है जो सबको होना है वक्त के साथ इसका side बढ़ता है इसमें थोड़ा कलसिफिकेशन होता है और यहाँ उरित्थरा को प्रेस करने लगता है prostate जिनका बढ़ता है उनको जब आपको रात में बार-बार पिशाब जाने का इसिती महसूस होने लगे पिशाब आपको लगे खुल के नहीं हुआ कुछ कत्रे रह गए पिशाब में आपको बार-बार जलन होने लगे आपके पेट के निचले हिस्से में पेन होने लगे तो समझ लीजे कि आपको हो सकता है prostate हो इसके लिए आप एक ultrasound करा लें और एक PSA की जाच करा लें ये दो जाचे आपकी diagnosis बना के आपको सही रास्ते पर कर देंगी हम बताते हैं साथी हों आपको prostate को control करने बड़े prostate को control करने और ठीक करने की दस कारगर होमियोपेथिक दवाएं उससे पहले हम अपने साथी हों को बता दें जिसमें वीडियो देखने वाले ज्यादा तर हमारे बजूर साथी होंगे उनको बता दें कि आप लोगों से निवेधन है कि क्योंकि prostate cancer सबसे common cancer होता है मेल्स में तो अगर आपको prostate enlargement की सिकायत है तो आप एक कुसल की किसक से मिलके उससे prescribe कराके तभी दवा लें यूँ अपने मन से दवा ना ले हो सकता है तभी यहाँ दवा backfire कर दें symptoms आपको match ना करें और आपको नुकसान पहुचा दे चलते हैं साथियों आपको बताते हैं होमियोपैथि में Prostate को ठीक करने की 10 कारगर होमियोपैथि क कारगर दवा जो होमियोपैथी में Prostate को ठीक करने की जो अपने क्लिनिक पर हम देखते हैं कि बहुत अच्छा काम करती है वहाँ है Baraita Carb Baraita Carb 30 एक ऐसी दवा है जो किसी भी gland की hypertrophy हो आप उसमें ले सकते यानि कोई भी gland जो over work करता हो आप उसमें ले सकते हैं oversize हो गया हो आप उसमें ले सकते हैं और prostate gland भी उसी की संखला का एक gland है तो अगर आपका prostate बढ़ा है तो आप बराइटा कार्ब 30 दो दो बून दिन में 3 बार ले कि आप अपने treatment की शुरुबात कर सकते हैं यहां बहुत कारगर दवा है जो आपके prostate को ठीक करने में उसको बढ़ने से रोकने में बहुत मदद करेगी और ठीक करेगी और इसी शंकला की दूसी दवा सबर सेरुलेटा है सबर सेरुलेटा का मदट इंचर दर्दस बून आप दिन में 4 बार ले ले अगर आपका prostate बढ़ा है आप देखेंगे कि आपका prostate वापस अपने size को regain करने लगेगा और जब आप ultrasound कराएंगे तो फिर वो आपको 24 cc है उससे कम volume ही दिखाएगा उससे अधिक volume नहीं दिखाएगा यानि कि आप ठीक हो चुके होंगे और आपका operation कैंसिल हो चुका होगा फिर एक सिती हमारे बुजूर साथियों में आ जाती है कि urine करने गए और urine के initiate होने में urine के सुरू होने में बहुत वक्त लग गया तो अगर यहाँ condition होती है जब urination के लिए आप बैठते या खड़े होते हैं उस समय आपके urine को शुरूवात होने में पिशाप के निकलने में पास होने में देर लगती है अगर यहाँ सिती आपके हो साथियों तो इसमें दो बहुत कारगर दवा है पहली दवा है climatis climatis erecta 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार हमारे साथि उस condition में ले सकते हैं कि जब आपको urine को पास करने से पहले बहुत देर खड़े रहना पड़ता हो बहुत देर मतलब एक दो तीन मेट खड़े रहना पड़ता हो उस सिती में आप climatis erecta 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार स्टार्ट कर दे लेना आप देखेंगे कि आपका यह symptom चला गया और यह symptom तभी जाएगा जब आपका प्रोस्टेट साही हो रहा होगा तो climatis erecta 30 इस condition की बहुत अच्छी दवा है फिर एक condition साथियों आती है प्रोस्टेट पढ़ने में कि urine पास करने के interval के बीच में यानि आप एक बार urine गए उसके बाद दूसरी बार urine गए बीच में पूरे time दर्थ बना है तो अगर यहाँ esthity आप में हो कि urine पास करने के interval में पूरे time आपके दर्थ बना हुआ है बीच में घंटा दो घंटा जिसके बाद आप urine गए उस condition में उस दर्थ को दूर करने की और enlarged prostate को ठीक करने की होमियोपेटी में बहुत अच्छी दवाई staphis sagria है आप staphis sagria 30-22 दिन में 3 बार ले लें आप देखेंगे कि आपका enlarged prostate भी सही हो गया और जो passing of urine का interval है उसके बीच में जो आपके pain हो रहा है वहाँ भी ठीक हो गया तो staphis sagria बहुत अच्छी दवाई इसका इस्तमाल आप करके आवज टेखें and large prostate के case में जब आपके urine pass के interval में काफी pain हो रहा हो हम आपको बताते हैं दो दवाएं जो आज जो आपका prostate पढ़ने की शुरुवात हो आप यानि आपको urine भी थोड़ा सा लगता हो दो कत्रा रह गया रात में एक दो बार उठना पढ़ता हो और आपके शुरुवात हुई हो तो शुरुवाती inflammatory condition में ही prostate को ठीक कर दे की दो ब समय सजग है आपको मालूम हो गई है और आप prostate ठीक करना चाहते हैं तो आप बेलडोना 200 पावर में और एकोनाइट ने प्लस 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार कुछ महीने यानि एक महीने तक ले लें आप देखेंगे कि वाद symptom आपका वहीं रुख गया और आप रिट्रैट कर गए आप वापस आराम की तरफ आ गए दूसरी कंडिशन जो इसमें आती है कि आपके यूरीन पास तो हो रहा है लेकिन स्टेन बहुत हो रहा है तो अगर आपको स्टेनिंग के साथ यूरीन हो रहा है जो लगाना पढ़ रहा है यूरीन में तो इस कंडिशन में चीमा फिला बहुत अच्छा काम करेगी, चीमा फिला अमले कटा 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार आप ले सकते हैं, आप देखेंगे कि आपको जो इस्ट्रेन लगाना पड़ रहा है, और कभी-कभी ये स्ट्रेन इतना ज्यादा हो सकता है कि आपको पैर तक फ चिपा सा पानी आ रहा है, तो अगर यह प्रोस्टेटिक डिश्चार्ज आपके हो रहा है, और उसके कारण आप प्रोस्टेट बढ़ा है और प्रोस्टेटिक डिश्चार्ज हो रहा है, उस सिती को होमियोपैथी में ठीक करने की बहुत कारगरदवा फॉस्फोरस है, आप फॉस्फोरस वन एम की तीन खुराग पच-पच मिनिट के फासले पर वीकली ले सकते हैं जब आपके चिप-चिपा ऐसा पानी महसूस हो रहा हो और आपके प्रॉस्टेट बढ़ा हुआ हो और आपको शाम को आपकी तकलीफें ज़ादा बढ़ती हो आपको शरीक के अंदर जलन महसूस होती हो या सिम्टम अगर आप में पाए जा रहे हो तो फॉस्फोरस आपकी डग अप दा चॉइस है आप फॉस्फोरस वनियंग तीन खुराग पच-पच मिनिट के फासले पर वीकली ले ले लें आपको लाब मिलेगा फिर एक इस सिती आती है साती हो प्रॉस्टेट एं लाज्वेंट में कि प्रॉस्टेट में फ्रॉथी यूरीन फियने जागदार यूरीन आने लगी तो अगर जागदार यूरीन आपके आ रही है और आपका प्रोस्टेट बढ़ा हुआ है तो उस सिंटम को होमियोपैथी में ठीक करने की बहुत कारगर दवाई स्पॉंजिया है आप इस पॉंजिया थार्टी रोदो बून दिन में तीन बार ले सकते हैं आप देखेंगे कि आपका प्रोस्टेट भी ठीक हो गया हाइपटोफी ठीक हो गई और आपकी जो फ्रॉथी रूइन जागदार यूरीन है वहाँ भी खतम हो गई और आप अपना नॉर्मल जीवन बेतीत करते दिखेंगे तो इस पॉंजिया थार्टी आपके इस केस में ड्रग आफ तचॉइस होगी फिर एक कंडिशन आती है जो हमारे बुजूर साथियों को हो सकती है वहाँ है कि यूरीन ड्रिबिल करके हो रही है धीरे धीरे करके बून-बून करके हो रही है तो यद इस इस्तिती की आयोडम आयोडम वन येम पावर में तीन खुरा का पच-पच मिनिट के फासले पर वीकली उस कंडिशन में ले सकते हैं जब आपके यूरीन जो है बून-बून करके पास हो रही हो और आपको जो कॉंस्टिटूशन है वो दुबला पतला हो और आपको गर् करने की दवा आयोडम है और दूसरी दवा जो कि मैं कहूंगा कि प्रॉस्टेट को ठीक करने की हेड रेमेडिय भी है बहुत इंप्रॉर्टेंट दवा हम अपना ट्रीटमेंट क्लिनिक पर इसी दवा से शुरू करते हैं वहा है कॉनियम कॉनियम वनियम पावर में भी तीन के केस में उस केस में कॉनियम आपके लिए बहुत मुफीत दवा है कॉनियम वनियम पावर की तीन खुराक लेकर आप अपने प्रॉस्टेट के एनलाजमेंट का ट्रीटमेंट शुरू कर सकते हैं फिर एक कंडिशन आती कि बहुत पतली धार में यूरीन हो रही है तो अगर बहुत पतली धार में यूरीन हो रही है तो उसकी होमयोपैथी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है क्लिमैटिसिरेक्टा और आर्जेंटम नाइटिकम या दोनों दवा बहुत कारगर हैं आपके बहुत पतली धार में यूरीन होने की सिती में आर्जेंटम नाइ तो उससे पहले उसे दो तीन बार यूरीन जाना पड़ता है तो अगर यहां नर्वस निसापको हो तो उसी सिती में आपका यूरीन का धार बहुत पतली धार में हो रहा हो और आपका प्रॉस्टेट बढ़ा हो उस उन सिम्टम अगर आपको मैच कर रहे हैं तो आपकी दवा आजिंटम नाइट्रिकम है निश्चेत रूप से आजिंटम नाइट्रिकम आपके प्रॉस्टेट को ठीक कर देगी अगर यहां सिम्टम आप में हैं और इसी शंकला की दूसी दवा हमने बताई क्लिमैटिस क्लिमैटिस एरेक्टर 30 पावर में दो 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 बूंदू सिती मे बहुत कारगर दवा है जब आपके यूरीन करते टाइम कटिंग टाइप पेन हो रहा है आपको तकलीफ हो रही है उसी सिती में आप यूरीन का पतली धार होने पर क्लिमैटिस ले सकते हैं यहां दवा आपको बहुत फाइदा करेगी और आपके प्रॉस्टेट को ठीक आप गया है फिर साथि ओन G आती है प्रॉस्टेट ए लाजमेंट के केस में कि आपका प्रॉस्टेट बहुत बढ़ गया है और आपके यूरीन बहुत कम हो रहा है तो यदि यहाँ symptom आप में है तो इसको ठीक करने के हो में परती में बहुत कारगर दवा है पहली दवा है मर्सॉल और दूसरी दवा है लाइकोपोडियम मर्सॉल 30 दो दो बून दिन में तीन बार आप उस कंडिशन में ले सकते हैं जब आपका प्रोस्टेट बढ़ा हो आप यूरीन के लिए जाते हो और यूरीन बहुत कम होती हो या ना होती हो यूरीन तो आपको बार बार लगती यहाँ जाते भी हो लेकिन यूरीन बहुत कम होती हो यहाँ कंडिशन अगर आपके है इस कैंटी यूरीन की कम यूरीन की तो उसकी दवा मर्सॉल है मर्सॉल 32-22 दिन में 3 बार ले ले आपको अराम मिल जाएगा आपको लाब मिल जाएगा मर्सॉल के मरीज के मुँ में छाले भी अक्सर पड़े होते है और खाने के बाद उनको पॉटी या मोशन करने जाना पड़ता है स्टूल पास करने जाना पड़ता है स्टूल होने का अर्जिंग महसूस होने लगती है या भी एक सिंटम होता है जो इस दवा के साथ जुड़ा होता है दूसी दवा साथियों इसी कंडिशन की हमने बताई लाइकोपोडियम लाइकोपोडियम कलेवेटम 30 दो दो बून दिन में 3 बार आप उस कंडिशन में ले सकते हैं कि जब आपके प्रॉस्टेट पढ़ा हो और आपको रात में बार-बार पिशाब लगती हो बार-बार पिशाब जाना पड़ता हो लेकिन पिशाब जादा ना होती हो इस कंडिशन में जो रात में आपको पिशाब जादा जाना पड़ता हो उसकी दवा लाइकोपोडियम है 30 कुछ दिन इस्तमाल कर लें बहुत दिन ना करिएगा लाइको पोडियम इस्तमाल डॉक्टर से पूछ के ही करिएगा लेकिन यह दवा आपको फाइदा देगी फिर एक कंडिशन आती है प्रोस्टेट के केस में लाज प्रोस्टेट के केस में कि पेशाब हो ही नहीं रही है अगर यह condition हो तो इसको भी हुमियोपैथी में ठीक करने की बहुत कारगर दवाएं हैं और दवा का नाम है Digitalis आप Digitalis 30 पावर में 2-2 बून दिन में 3 बार ले लें कि यदि आपके यूरीन ही नहीं हो पा रही है और आपको बहुत अकलीफ हो रही है यूरीन आपके स्टॉप हो गई है उस कंडिशन में Digitalis लेकर आप एक बार देख सकते हैं शायद यह दवा आपको फायदा कर जाए और दूसी दवा इसी कंडिशन की है परेवा ब्रावा परेवा ब्रावा का मदड इंचर आप दर-दस बून दिन में 4 बार उस कंडिशन में ले सकते हैं जब आपकी यूरीन भी बिलकुल रुख गई हो और आपको बिल्कुर नी पोजीशन में नी हैंड पोजीशन में बैठना पढ़ रहा हो यूरीन को पास करने के लिए अगर यहाँ आपके मैनिफेस्टेशन प्रॉस्टेट बढ़ने पे हो रहा है तो आप इसके लिए परेरा ब्रावा कमरेट इंचर दस बून चार बार लेकर देख लें बहुत उमीद है कि इससे आपको फाइदा मिल जाएगा और आप ठीक हो जाएंगे फिर एक कंडिशन आती है कि यूरीन को रोख ही नहीं पा रहे हैं इतनी जादा अर्जेंसी आ रहे है प्रोस्टेट बढ़ने पर कि यूरीन रुक नहीं रही है अगर यहाँ कंडिशन आप अपने में देखें तो इसको भी दूर करने के हुमियों पैती में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है सलफर आप सलफर वन एम की तीन खुराग पचपच मिनट के फासले पर वीकली ले लें आप देखेंगे कि आपका जो बढ़े हुए प्रोस्टेट है उसके करना को यूरीन का अर्जेंसी हो रहा है वो खतम हो गया और आपका प्रोस्टेट भी ठीक हो गया फिर यह कंडिशन आती है सातियों जो मैं अपने क्लिनिक पर देखता हूँ कि प्रोस्टेट जिसका बढ़ा हुआ है उसको यूटी आई बार बार हो जाता है तो अगर आपके प्रोस्टेट बढ़ने की सिकायत है और साथ में आपको यूरी ट्रैक्ट इंफेक्शन यानि पिशाब में जलन चिलकन यूटी आई भी हो रहा है तो उसको ठीक करने की हुम्योपैथी में दो बहुत कारगर दवाएं हैं पहली दवा है एपिस और दूसरी दवा है केंठरिस एपिस मेलिफीसिया 30 पावर में दो दो बून दिर में तीन बार आप उस कंडिशन में ले स से आपको आराम मिल जाएगा ना आपको यूटी आई होगा और प्रोस्टेट तो आपका ठीक होने ही लगेगा और दूसरी दवा इसी इसी शंकला की है केंठरिस केंठरिस 30 भी आप दो दो बून दिन में तीन बार ले ले यहां यूटी आई की सबसे अच्छी दवाओं मे से एक है और आपको यूरी ट्रेक्ट इंफेक्शन यानि पिशाब में जलन चिलकन को खतम करके आपको निश्ची दूप से आराम दे देगी फिर साथी के कंडिशन देखी गई है कि जिनके प्रोस्टेट होता है उनका यूरीन में बहुत बद्बू आती है अगर आपका ए इसीडम नाइट्रिकम आप एसीडिकम नाइट्रम थार्टी दो सव पावर की तीन खुराग पच-पच मिनिट के फासले पर वीकली ले ले आप देखेंगे कि आपका प्रोस्टेट भी सही हो गया और आपके जो ओफेंसिव और की यूरीन थी बद्बूदार यूरीन थी यूरीन थी वहाँ भी ठीक हो गई और आपको राहत मिल गई फिर एक इस्तिती जो प्रोस्टेट के पेशेंट से अपने क्लीनिक पर देखते हैं वहाँ है कि आपके यूरीन की अर्जिंग बहुत तेज हुई और अगर आपको यूरीन करने के लिए कोई जखान नहीं मिली तो यूरीन इन्वलेंटरी पास हो गई तो अगर यहाँ कंडिशन आप में हो कि प्रोस्टेट एंलाजमेंट हो रहा है और आपके इन्वलेंटरी डिबलिंग ऑफ यूरीन हो गई है तो उस कंडिशन की होमियोपैथी में बहुत कारगर दभा है थूजा आप थूजा 200 पा यूरीनेशन पाया जा रहा है तो आपको थूजा आपकी ड्रग ऑफ चोईस है आप थूजा 200 ले लें यहाँ को करिस्माई रिजाड देगी आपके ऑपरेशन को बचाएगी और आपको ठीक करेगी फिर एक कंडिशन प्रोस्टेट में आती है कभी कभी साथियों कि जो आपको प्रोस्टेट के बढ़ने के कारण कटिंग टाइप पेन रेतने काटने वाला दर्द महसूस होने लगा यूरीन पास करने के दोरान तो अगर प्रोस्टेट एनलाजमेंट में यहाँ सिम्टम आप में पाया जाए कि रेतने काटने वाला दर्द आपको महसूस हो रह और आप पूरी तरह ठीक भी हो गए आपका प्रोस्टेट भी ठीक होने लगा फिर साथियों हम आपको एक बताएंगे बहुत कारगर दवा होमियोपैथी में जो आपके आप मरीजों के जो कैथेटर तक लगा हुआ है प्रोस्टेट और यूटी आई के कारण वहां तक निकल जाता है और मरीज ठीक हो जाता है या बी पी एच प्रोस्टेट एनलार्जमेंट भी ठीक हो जाता है तो सॉलिड आगो मदा टिंचर ड्रग ऑफ चॉइस है जब आपको कैथेटर तक लगाने वाली इस्तिती आ गई है और आप बहुत परिशान है यहाद अब आपको निश्चित रूप से आराम देगी फिर एक कंडिशन आती जो थोड़ी वर्स कंडिशन है कि आपके प्रोस्टेट में सूजन आगे सूजन क्याए उसमें इंफेक्शन भी हो अगर इस तरह की वर्स कंडिशन आप में आ रहे है तो इसको भी ठीक करने कि हों में पैथी में बहुत कारगर दवा है पहले तो हम दुग करते हैं हम प्रे करते हैं बहुत कारगर दवा हार्टी ले सकते हैं यहां कोई दवाएं थी आपके लिए बनाइन प्रोस्टेट हाइपट्रोफी यानि प्रोस्टेट एंलार्डमेंट यानि गदूत के बढ़ने के विशह में उसको ठीक करने के विशह में हम फिर बता दें कोई भी दवा बिना कुसल्ची किसक से पूछे लें क्योंकि दवा और सिंटम प्रती व्यक्ति के साथ से हुमियोपटी में भिन हो सकते हैं और दवाएं उपसान भी कर सकती हैं और अपने पीयसे की जहां जरूर कराएं क्योंकि प्रोस्टेटिक कैंसर मेल्स में सबसे ज़्यादा फैलने वाला कैंसर है मेरा ये प्रयास अपने बुजुर्थ लोगों के लिए जो कि मेरे लिए पूझ यह हैं उन लोगों के लिए कि आप लोगों की भी कोई समस्या हम लोग कम कर पाएं मैं अपने छोटे मोटे तजरुबे से शायद मेरी उमर उती न हो मैं 40 साल का हूँ अभी 40-40 साल का लेकिन अपने वीडियों में आपकी मदद करने का प्रयास किया है अगर आपके मन में कोई भी क्वेरी हो तो आप हमारे वाट्साइप नंबर 941578630415786380 पर आप अपनी क्वेरी वाट्साइप कर सकते हैं या नोटिफिकेशन पैनल में लिखकर हमें भेज सकते हैं हम आपको आपके सवालों का संतोचनक जवाब देने का प्रयास करेंगे आप हमारे बुजूर्ग हैं बड़े हैं पूज हैं आपसे मैं रिक्वेस्ट कर सकता हूँ कह सकता हूँ कि अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक जरूर करिएगा अगर आपको हमारे यह प्रयास पसंद आया हो तो इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा यह आपका चैनल है इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन बटन को क्लिक करके हमारा नया वीडियो सबसे पहले पाते रहिएगा और हमें हमेशे आपने साथ पाते रहिएगा आपका इतने वक्त हमारी बाते पेशेंटली सुनने के लिए हमारा साथ देने के लिए हमारे साथ रहने के लिए बहुत-बहुत आभार, बहुत-बहुत साथ ववाद, बहुत-बहुत धन्यवाद कर दो कर दो